हारे का भी अपना मज़ा है, हारे पर ही अपने वास्तविक्ता का ग्यान होता है जो ब्यक्ति संगर्ष करता है, उसे अपने वास्तविक्ता का सबसे महान ग्यान होता है उसके सबी कमियां उसे खोने के बाद जाने जाती है स्वयम से दूर जाकर पुना प्राप्त करना होता है दोस्तो कोई भी लक्ष मानो साहा से बड़ा नहीं हारा वही जो लड़ा नहीं जिस ब्यक्ति में लड़ाई का साहा से नहीं वही ब्यक्ति हारा हुआ होता है जिसमें लडाई का रोमांच है वह जीत पर अडिक रहता है कितना भी असफलता आ जाए उस जीत को प्राप्त करने का दृढ़ निश्य है हाँ दोस्तो जीवन को गाड़ी से तुलना की जाती है जिससे सभी लोग एके करके चल सकें जो लंबी दूरी तै कर सकते हैं अन्याथा रास्ते में ही दम दोड़ सकते हैं इसी प्रकार व्यक्ति का जीवन है जिसमें सुधार और सुईकार रहता को हमेशा अपनाते हुए अपने जीवन को आगे बढ़ाना चाहिए हाँ दोस्तो वक्त का पता नहीं चलता पते के साथ कोलेश का पता वक्त के साथ है समय दस्तावेश के साथ नहीं बदला पर अपने बदल जाते हैं वक्त के साथ दोस्तो जो व्यक्ति अपने लोगों के साथ रहता है उसे बात का पता नहीं चलता हस्ते हस्ते वक्त गुजर जाता है यह भी सत्य है वक्ता ही दिल का परिचे बताता है जहां के भी वक्त नहीं बदलता वहीं अपने भी वक्त के साथ बदल जाते हैं तू ना जुकेगा कभी तू ना रूठेगा कभी करशपत, करशपत, करशपत हाँ दोस्तो किसी विक्ति के जीवन में संघर्ष के बीना कुछ भी प्राप्त नहीं किया जा सकता है यह जीवन संघर्षों से युक्त है जिन्दगी को जीना है तो संघर्ष तो करना ही होगा इसके लिए बच्चन जी कहते हैं कि तू कभी हार नहीं मानेगा, ठकेगा नहीं, अपने मार्ग में प्रगतिशिल बने रहें, इस बात पर खुद से शपत लें गिरना भी अच्छा है, अवकाद का पता चलता है, बढ़ते हैं जब हाद उठाते हैं, तो डोक्टर का पता चलता है दोस्तों, बच्चन जी अपने जीवन में जितनी बार सामने आए, उनका कोई मार्ग भी नहीं दिख रहा, तब ही उन्होंने संगर्ष करने का मन नहीं छोड़ा आज उनके संगर्ष के परिनामों से उन्हें समझावता मिल गया है, ऐसे समय में भी उनकी फैन ने उनका साथ कभी नहीं छोड़ा, बेवक्त समय में ही उन्हें अपने कारिवियों का पता चला हाँ दोस्तों, बच्चन जी कहते हैं, दो दिन का ये मेला है, दो दिन का आना जाना है, जीवन जीना है जीवन में कुछ ही समय का मेला होता है, जिसमें हंसी खुशी सुक दुग आदि का आना जाना लगा रहता है एकाकिस जीवन को जीते चले जाना ही जीवन है, इस पर किसी भी व्यक्ति का ध्यान नहीं जाता है हाँ दोस्तों, यदि हम अपने दृष्टी केवल एक ही पर रखें, जो पीछे छूट गिया है, तो हमें आगे की दिशा कभी नहीं बताएंगे बच्चन जी कहते हैं, जीवन में सदव आगे बढ़ते रहना ही मानाओं का एक मात्र करतब्य है अगर एक जगाए स्थिर होकर पीछे छोड़े गई घटना या समय को देखा जाए, तो हम आगे का रास्ता कभी नहीं दिखेंगे हाँ दोस्तो, जिस उबलब्दी को अपने जीवन में हासिल करना है, वह कभी भी सस्ती नहीं हो सकती मुहबत त्याग की मा है, वह जहां जाती है, अपने बेटे को साथ लेकर जाता है अर्थार्थ, मुहबत जहां होती है, त्याग वहीं होता है, दोनों एक दुसरे के साथ समा जाते है